स्वामी जी आप अंदविश्वास के खिलाफ हो ना लेकिन मूर्ती पुजा में आप बुराई नहीं समझो अब इन बात रो समाधान किस तर करोगा मैं मूर्ती पुजा में विश्वास कोने करो दूसरा लोगां की तरह लकडी, मिट्टी, धातूरी पुजा मैं कोने कर होगे? यह किसका चित्र है? बहराज का? दिवान जी, कृप्या इस चित्र को उतारिये? लिवान जी, इस पर थूकिये? मैं कह रहा हूँ, थूकिये? थूकिये इस चित्र पर? बहराज जी, यह आप मने कहीं करवारा वास्ता कह रहा हूँ, यह महराज रोचित्र है, मैं यह किस तरह कर सकूँ? लेकिन यह तो सिर्फ कागस का एक तुकड़ा है, ना तो इसमें महराज की हड्डियां हैं, नमास, नरक्त, ना तो यह महराज की तरह बोलता है, और नहीं उनकी तरह वहवार करता है, फिर भी आप इस पर थूकने से इंकार कर रहे हैं? क्योंकि इस चित्र में आप अपने महराज के रूप की छाया देख रहे हैं, बास्तव में आप इस पर थूकने से अपने महराज, अपने स्वामी का अपमान समझ रहे हैं, देखे महराज, एक अर्थ में आप इस तस्वीर में हैं, और दूसरे अर्थ में आप नहीं हैं, आ नहीं बात उन भक्तों पर लागू होती है जो पत्थर या धातु की देवी देवताओं की मूर्तियों की पूजा करते हैं। प्रत्यमा उनके मन में उनके इश्ट को लाकर खड़ा कर देती है और इस बात में मदद करती है कि वो अपने प्रभू में मन रमा सके। आस्तर में वो पत्थर या धातु की मूर्ति की पूजा नहीं करते है। महाराज, सभी लोग एक ही इश्वर की पूजा करते हैं। उस इश्वर की जो परम आत्मा है, शुद्ध ज्यान की चरम सीमा। और इशर भी लोगों को उनके ज्ञान और उनकी समझ के अनुसार दर्चन दिया करते हैं सामे जी आपने मेरी आखें खोल दी दिवान जी तस्वीर को उसकी जगह पर टांग दी से झाल